Well we are beginning again and जहाँ तक हमने देखा ऊपर जो है पहले पार्ट के अंदर हमारा राइटर जो है ब्रिजपोर्ट के एक टाउन में जा रहा था। एक सेकंड हैंड कबाड़ी वाली दुकान पे उसको एक टेबल मिलता है, वो उसको घर ले आता है, उसको रिपेयर कर रहा होता है। तभी उसको एक जो है वहाँ पे एक ड्रावर के अंदर एक टीन बॉक्स मिलता है जिसको ओपन करता है एंड उसके ऊपर अंदर एक लेटर थी। अब क्या लेटर थी, ठीक है, वही लेटर अब राइटर हमें यहाँ पे दिखा रहा है, ठीक है ना, उस वही लिखी हुई लेटर जो है उसको राइटर हमारा पढ़ रहा है। तो चलिए अब हम भी उस लेटर को पढ़ते हैं जो लेटर हमारे राइटर को मिली है, क्या लिखा है उसमें। डियरेस्ट कॉनी, ठीक है, लेटर किसको लिखी गई है? कॉनी को। कॉनी कौन है? मिसेस जिम, जो जिम की बीवी है, ठीक है ना, उसका क्या नाम है? कॉनी। तो डियरेस्ट कॉनी, जिम ने लिखी है किसको लेटर? कॉनी को लिखी है। तो डियरेस्ट कॉनी के मेरी प्यारी कॉनी, एंड क्या लेटर लिखी है चलिए आप देखते हैं। I write to you in a much happier frame of mind, ठीक है ना, मैं तुम्हें लिख रहा हूं, मैं जब तुम्हें लिख रहा हूं तो मेरा इस वक्त जो है मैं बहुत खुश हूं, इस वक्त मेरा दिमाग जो है खुश है, ठीक है ना। कभी आदमी स्ट्रेस में लेटर लिखता है तो लिखता है कि मैं इस वक्त लिख रहा हूं, मैं इस वक्त काफ़ी स्ट्रेस में हूं। अब हम जब जिसने लेटर लिखी है, जिम ने लेटर लिखी है, तो जिम इस वक्त क्या है, खुश है। उसने वो लिख रहा है, कौन को बता रहा है कि इस वक्त मैं तुझे लेटर लिख रहा हूँ और इस वक्त मैं काफ़ी खुश हूँ। क्यों खुश हूँ? बिकॉज, क्योंकि something wonderful has just happened, क्योंकि कोई जो है बहुत ही अजीब चीज़, कोई मज़ेदार चीज़ जो है अभी अभी हुई है, कोई इंटरेस्टिंग चीज़ जो है अभी अभी हुई है, ठीक है ना। वंडरफुल, वंडरफुल का मतलब है हैरान कुन, जो चीज़ मतलब पहले नहीं हो, मतलब बिल्कुल अजीब या अच्छी या ज़बरदस्त कोई चीज़ हुई है इस वक्त, किसके साथ? जिम के साथ हुई है। एंड जिम लेटर में लिख रहा है इस वक्त मैं काफ़ी खुश हूँ क्योंकि इस वक्त जो है एक बहुत ही ज़बरदस्त चीज़ हुई है, बहुत ही मज़ेदार चीज़ हुई है। दैट आई मस्ट टेल, जो ऐसी चीज़ है जो मैं तुझे ज़रूर बताऊंगा, मैं तुझे तो ज़रूर बताऊंगा कि क्या चीज़ हुआ है। यू अबाउट एट वंस, मैं तुम्हें उसके बारे में एक बार तो बताऊंगा ही बताऊंगा कि इस वक्त क्या मज़ेदार चीज़ हुई है। We were all standing in our trenches yesterday morning, ठीक है ना। येस्टरडे मॉर्निंग का क्या मतलब है? पिछली, पिछले दिन की सुबह, पिछले दिन की सुबह, जो पिछली सुबह थी उस वक्त हम क्या कर रहे थे, जो लास्ट सुबह थी, पिछली सुबह थी, उस वक्त हम सब जो है अपने ट्रेंचेस के अंदर खड़े थे। What does that mean? Basically जो हमारी जो स्टोरी लिखी गई है ये वार के टाइम पे लिखी गई है। अब जब आपने देखा होगा वार जब जंग होती है तो बेसिकली क्या होता है, सोल्जर्स क्या करते हैं, इस तरह से खड्डे जो है खोद लेते हैं, ठीक है ना। अब इन खड्डों के जो है एक साइड में जो है एक किस्म की आर्मी खड़ी हो जाती है, जहाँ पे फॉर एग्जांपल जहाँ पे आर्मी खड़ी हो जाएगी, जहाँ पे भी खड़ी हो जाएगी, ठीक है ना। ये छुप छुप के ये इन पे फायर करते हैं, ये इन पे फायर करते हैं, तो ठीक है। तो यहाँ पे ये जो हमारा राइटर है, सॉरी ये जो लेटर लिखने वाला है जो जिम है, ठीक है ना, राइटर हमें पढ़ रहा है स्टोरी बेसिकली, उनकी लेटर जो उसकी लिखी गई चिट्ठी है उसको पढ़ रहा है। तो ये हमें जिम अब क्या है, जिम बता रहा है अपनी इसको कॉनी को बता रहा है कि हम सब जो है अपने ट्रेंचेस के अंदर खड़े थे, ठीक है ना, पिछली सुबह Christmas मॉर्निंग, जिस दिन जो Christmas थी, लास्ट मॉर्निंग क्या था, Christmas था, तो Christmas की जो सुबह थी उस वक्त जो है हम सब जो है फौजी अपने ट्रेंचेस के अंदर खड़े हुए थे। It was crisp and quiet all about, ठीक है ना, यहाँ पे पूरी तरह से खामोशी थी, ठीक है ना। As beautiful as as beautiful a morning as I have ever seen, यहाँ पे हमें जिम बता रहा है, लेटर वाला बता रहा है कि ये जो सुबह थी बहुत खूबसूरत सुबह थी और इतनी खूबसूरत और इतने मज़ेदार सुबह थी जो मैंने आज तक कभी नहीं देखी। I have ever seen मतलब ऐसी मैंने पहले कभी नहीं देखी थी। एज कोल्ड एंड फ्रॉस्टी, मैंने पहले कहा कि Christmas का त्यौहार कब होता है, विंटर के टाइम पे होता है, ठीक है ना। तो विंटर में क्या होती है, सर्दी होती है। तो अब जब ये थे यूरोप के अंदर तो सर्दी थी, ठीक है ना, सर्दी होती है वहाँ पे, ठीक है, हमसे भी ज़्यादा। तो ये जो कोल्ड और फ्रॉस्टी वहाँ का क्या था, मतलब समा था, सुबह का टाइम था। कोल्ड का मतलब है ठंडा एंड फ्रॉस्टी का मतलब है जब कोरा लगा हुआ हो। As a Christmas morning should be, जैसे कि एक Christmas की मॉर्निंग होती है, ठीक है। I should like to be able to tell you, ठीक है, मैं जो है तुम्हें बताना चाहता हूँ, ठीक है ना, मुझे तुम्हें बताना ये चीज़ पसंद है, that we begin it, कि हमने इस चीज़ की शुरुआत की। किस चीज़ की शुरुआत की, आगे हमें बताएगा। We begin it, we began it, हमने ये चीज़ की, मैं तुम्हें बताना चाहता हूँ कि हमने ये चीज़ की, क्या चीज़ की, आगे आगे हमें बताएगा। But the truth I am ashamed to say, लेकिन सच्चाई ये है कि मैं शर्मसार हूँ कहने से। हमने ये चीज़ की लेकिन हकीकत जो है वो बताने से मैं क्या हूँ, मुझे शर्म आती है। क्यों शर्म आती है? Is that Fritz began it, ठीक है ना, बेसिकली ये मैंने नहीं किया, हमने नहीं किया, बल्कि फ्रिट्ज जो है उसने किया। Now what that, what does that mean, ठीक है ना। देखिए जब जो फ्रिट्ज है, फ्रिट्ज बेसिकली एक नाम है, ठीक है ना, फ्रिट्ज क्या है, एक नाम है। जिस तरह से इंडिया के अंदर रोहन, श्याम, ठीक है ना, सायम वगैरह ऐसे नाम होते हैं, ठीक है ना। जब क्रिश्चियंस के नाम होंगे, अमेरिकन्स के आप नाम देखेंगे, रॉबर्ट, लिली वगैरह ऐसे नाम होते हैं, ठीक है ना। एंड इसी तरह जो जर्मन के अंदर जो कॉमन एक नाम है जर्मनी के लोगों का, फ्रिट्ज, उनका एक कॉमन नाम है। तो is that Fritz began it, मुझे इस चीज़ से शर्म आती है कि हमने ये किया, लेकिन इसकी शुरुआत किसने की, किसने की, फ्रिट्ज ने, मतलब जर्मन के किसी पर्सन ने, जर्मन वालों ने इस चीज़ की शुरुआत की। जो चीज़ इस सुबह हुई, Christmas की सुबह हुई, उसकी शुरुआत किसने की, जर्मन्स ने की, ठीक है, तो ब्रिटिशर्स ने नहीं की, ठीक है। तो हमारा राइटर जो स्टोरी लिखने वाला है वो क्या है, ब्रिटिशर है, ठीक है।
First someone saw a white flag waving from the trenches opposite, ठीक है ना। पहले, पहले किसी ने देखा, सम वन सा, किसी ने देखा a white flag waving from the trenches, trenches, ठीक है ना, अपोजिट, जो अपोजिट साइड में ट्रेंच थी, जो अपोजिट साइड में जो है कराले बनी हुई थी जिसमें जो है जर्मन के सोल्जर खड़े थे, ठीक है ना, वहाँ पे किसी ने वाइट झंडा उठाया और इसकी टीम में से, ठीक है ना, जिम की टीम में से किसी ने उस वाइट वाले झंडे को देखा। अब जब वाइट झंडा उठाता है कोई, ठीक है ना, अगर दुश्मन भी उठाएगा तो इसका मतलब है कि आप फायरिंग नहीं करनी, कोई, अ, बिना असला बारूद के जो है उसने झंडा उठाया है, कोई अमन वाली बात होनी चाहिए, ये जंग का असूल होता है, ठीक है ना। जब रेड फ्लैग उठाया जाता है इसका मतलब है कि फाइट होने वाली है, ठीक है ना, मतलब डेंजर है। जब वाइट का मतलब है, वाइट का मतलब है कि जिसने उठाया है वो अमन चाहता है, दूसरे को सिग्नल दे रहा है कि तुम फायर वगैरह नहीं करना, इस वक्त जो है शांति का माहौल है, हम भी नहीं करेंगे। Then they were calling out to us from across no man's land, ठीक है ना। तो बीच में क्या था, फॉर एग्जांपल ट्रेंच के अंदर एक सा-, इस साइड में ब्रिटिशर्स हैं, इस साइड में कौन है, जर्मन्स हैं, तो बीच में जो जगह बचती है जिसके अंदर कोई भी सोल्जर खड़ा नहीं होता है, इसको क्या मानते हैं, नो मैन लैंड। ना ये ब्रिटिशर की है ना ये जर्मन्स की है, यहाँ से पीछे जर्मनी वालों की लैंड, यहाँ से पीछे ब्रिटिशर्स की लैंड, लेकिन ये जो बीच में ये किसी की लैंड भी नहीं। समझ आ रही है आपको? तो तब क्या होता है, देन दे वेर कॉलिंग, तब उन्होंने जो है पुकारना, आवाज आनी शुरू हुई किससे, कि ये जो नो मैन लैंड थी, इस वाला जो एरिया था इसके उस साइड से आवाज आनी शुरू हुई। क्या आवाज आई, हैप्पी Christmas टॉमी, ठीक है ना। क्या आवाज आई कि आवाज आई हैप्पी Christmas, ठीक है ना, हैप्पी Christmas टॉमी। टॉमी क्या है, टॉमी एक नाम है, ब्रिटिशर्स के ऐसे नाम होते हैं टॉमी वगैरह, दैट्स वाई जो टॉमी है कोई इनका पर्सन था जिसको जो हैप्पी Christmas बोला गया, हैप्पी Christmas, ठीक है ना, happy Christmas Tommy, happy Christmas, ठीक है ना। कोई वहाँ से बोल रहा है, मतलब जर्मन्स ने कहा इसको, ठीक है ना, जिम को कहा कि हैप्पी Christmas, इसकी टीम को कहा। When we had got over the surprise, ठीक है ना, तब जो है हमें हैरानगी हुई, some of us shouted back, तब हमें हैरानगी हुई कि हम में से कुछ लोग थे वो वापस चलाए। क्या चलाए, same to you Fritz, same to you, ठीक है ना। वहाँ से जर्मन्स ने क्या कहा, जिस दिन Christmas था उस सुबह को जर्मन्स ने क्या कहा, हैप्पी Christmas. और यहाँ पे इस साइड में उनके जो अपोजिट जो लड़ रहे थे कौन, जिम और उसकी टीम जो लड़ रहे थे, वहाँ से इसके ब्रिटिशर्स के सोल्जर्स ने क्या कहा, ठीक है ना, क्या कहा इसने, इसने कहा कि सेम टू यू, मतलब कि उसने हैप्पी Christmas कहा, इसने उसका जवाब दिया। अब दोनों पार्टी जो है एक्चुअल में वहाँ पे खड़े किस लिए, जंग करने के लिए, दोनों एक दूसरे के साथ लड़ रहे हैं, बट आज हैप्पी Christmas था इसलिए दोनों पार्टीज ने जो है हैप्पी Christmas एक दूसरे को विश किया, ठीक है।
I thought that would be that, मुझे लगा कि सिर्फ इतने में ही ख़त्म हो गया, ठीक है ना। मुझे लगा कि दैट वुड बी दैट मतलब कि इतना ही था सिर्फ कि उन्होंने, अ, जर्मन्स ने हैप्पी क्रिसमस बोला और हमने कहा सेम टू यू, ठीक है। तो इतने में ही चीज़ें जो थी हमारी ख़त्म होगी और उसके बाद जो जंग का जैसा माहौल था वैसे ही रहेगा, ठीक है ना। किसको लगा? जिम को लगा, जो राइटर लिख, जो अपनी इस वक्त लिख रहा है लेटर, ठीक है, अपनी बीवी को। वी ऑल डिड, हम सबने किया, मतलब जो काम अब इन्होंने किया इन सबने किया। But then suddenly one of them was up there in his grey coat, ठीक है ना। हम सबने उनको भी विश किया, उन्होंने हमको विश किया, लेकिन इतने में जो ग्रे कोट में जो था कोई वहां पे उठा, किस साइड से? दूसरे जर्मन्स के ट्रेंचेस में से उठा, ग्रे कोट में से, and waving a white flag, और जो सफेद झंडा था उसको उसने लहराया, ठीक है। अब जो उस साइड में थे जो जर्मन्स थे उन्होंने कौन सा ग्रे कोट पहने हुए थे, ठीक है ना, ग्रेट कोट उन्होंने ग्रे कलर के पहने हुए थे। और जो ब्रिटिश सोल्जर्स थे ये कौन सी वर्दी पहनते थे? खाकी किस्म की, तो इनकी वर्दी कैसी होगी? खाकी, ठीक है ना। वहां से जो है, आ, कोई जर्मन उठा, उसने वाइट झंडा जो है लहराया। डोंट शूट लैड्स, और उसने क्या कहा, जर्मन ने क्या कहा कि, कि गोली मत चलाना, गोली मत चलाना। लैड्स का मतलब है बॉयज, गोली नहीं चलाना। सम वन शाउटेड, कोई चलाया, एंड नो वन डिड, और किसी ने भी गोली नहीं चलाई, ठीक है ना। वरना दिखते कि जर्मन इस वक्त दुश्मन सामने है तो कोई भी ऊपर सर अगर ऊपर करेगा पैरापिट से, ठीक है ना, मतलब जो आगे दीवार लगी होती है उससे कोई ऊपर सर करता है तो अपोजिट पार्टी क्या करती है, उस पर फायर करके उस बंदे को मारने की कोशिश करते हैं। बट इस वक्त जो है किसी ने भी फायर नहीं किया, हालांकि वो सामने भी हो चुका था, ठीक है। Then there was another Fritz up on the parapet, ठीक है ना। पैरापिट होती है बेसिकली जो हमारा ट्रेंच होता है, ट्रेंच के ऊपर, अ, जो ऊपर से उसकी जो पट्टी होती है जिससे छुपके से देखते हैं, ठीक है ना। अ, तो उस पे जो है तब तक एक दूसरा जो जर्मन था, दूसरा जर्मन सोल्जर था, वो उठता है दूसरे ट्रेंच में से। Keep your heads down I told the man, ठीक है ना। मैंने बताया कि ठीक है ना, मैंने किसको किया, मैंने अपने जो लड़के थे अपने ट्रेंच में जो मेरी टीम के बंदे थे, मैंने उनको कहा कि अपने सिर नीचे रखो, ठीक है ना, अपने सिर नीचे रखो। इट्स ए ट्रिक, ठीक है ना, कि ये एक ट्रिक है, मतलब कि धोखाधड़ी से जब जंग होती है तो उस वक्त क्या करते हैं, धोखाधड़ी से कि हाँ मैं बाहर आया हूँ, जब ये भी ऊपर आएंगे तो वो फायर करेंगे, इनको मार देंगे। तो यही चीज़ जो है मैंने अपने बंदों को एडवाइस की कि ये जो कह रहा है, अ, कि ये जो ऊपर ये दोनों उठे तो इनकी वजह से आप ऊपर नहीं आना, अपने सिर नीचे रखो, क्योंकि मे बी ये इनका प्लान हो, ये हम पे फायर करें, ठीक है, ये उनका ट्रिक हो हमें जो है फिसलाने की। बट इट वाजंट, लेकिन ये ट्रिक नहीं थी, ये हकीकत थी उस वक्त, सच में वो जो है दोस्ताना करना चाहते थे हमसे।
One of the Germans was waving a bottle above his head, ठीक है ना। एक जो जर्मन था वो अपनी जो बोतल थी, जो वाटर बोतल होती है, ठीक है ना, उसके पीछे रस्सी लगी होती है, तो वो अपने सिर पे घुमा रहा था। It is Christmas day Tommy, ठीक है ना, कि ये एक Christmas का त्यौहार है, ठीक है ना। हाँ, किसको? टॉमी को, ब्रिटिशर्स को बता रहा है कि ये एक Christmas का त्यौहार है। We have schnapps, we have sausage, ठीक है ना। शनैप्स बेसिकली एक किस्म की ड्रिंक है जो एक ग्रेन से बनती है, कहाँ पे? जर्मन्स के अंदर, ठीक है ना, जिस तरह वाइन वगैरह बनती है अंगूर वगैरह से, ठीक है ना, तो वैसी किस्म की ड्रिंक जो है ये बनती है वहाँ पे, ठीक है। एंड have sausage, sausage मतलब होता है जो मिन्सड आपका मीट होता है, कीमा वगैरह होता है मीट का। तो हमारे पास शनैप्स है, सोसेज है, आज Christmas का डे है तो हम उसको खाएंगे, मनाएंगे इकट्ठे। We meet you, yes, हम जो है तुम्हें मिलेंगे, मतलब कि हम मिल के जो है ये चीज़ें खाएंगे, आज एंजॉय करेंगे, क्योंकि आज Christmas है, आज नो वार, ठीक है। By this time there were dozens of them walking towards us. इतने में जो थे, आ, मतलब कि डजन्स का मतलब होता है बारह, बारह को हम जो है एक डजन कहते हैं, तो मतलब कि इसका मतलब है डजन्स, मतलब बहुत से जो है जर्मन soldier जो है अब इधर इनके तरफ आना शुरू हुए। किसकी तरफ? ब्रिटिशर्स जो ट्रेंच था उसमें आ गए, मतलब no land, no man land में अब वो जो है अपने ट्रेंच से निकल के नो मैन लैंड में आ गए, ठीक है। Across no man's land and not a rifle between them, और किसी के पास भी गन नहीं थी, राइफल उनके पास नहीं थी। Little Private Morris was the first up, ठीक है ना, जो हम में से, जो हमारी जो टीम थी, हमारे जो ब्रिटिश सोल्जर्स थे, उसमें से जो सबसे छोटा soldier था मोरिस, ठीक है ना, तब वो सबसे पहले खड़ा हो गया, ठीक है ना। कम ऑन बॉयज, क्या कहा उसने जर्मन्स को कि कम ऑन बॉयज कि आ जाओ। What are we waiting for, हम किस चीज़ का इंतजार कर रहे हैं, आ जाओ। And then there was no stopping them, ठीक है ना, मतलब कि मॉरिस ने कहा कि आ जाओ, हम किस चीज़ का वेट कर रहे हैं। अपने जो ब्रिटिशर्स के सोल्जर्स थे, जिम की टीम के सोल्जर्स थे, जो लेटर लिख रहा है इस वक्त अपनी बीवी को, उसके सोल्जर्स भी तब तक क्या हो गए, नो मैन लैंड में चले गए, ब्रिट उससे जर्मन से मिलने, जर्मन soldier से मिलने, ठीक है, जर्मन फौजियों से मिलने, ठीक है, सोल्जर्स मीन सिपाही फौजी, ठीक है। And then there was no stopping them, और तब तक जो है उनको कोई नहीं रोक पा रहा था। हमारे जो ब्रिटिश सोल्जर्स थे, जो हमारे सिपाही थे, वो भी जो है जर्मन से मिलने हमारे ट्रेंचों से निकल गए। I was the officer, मैं जो था ऑफिसर था, ठीक है ना, मैं अपनी टीम का क्या था, अफसर था। I should have stopped them there and then, ठीक है ना, मुझे चाहिए था कि मैं उनको रोक देता, जो मेरी ब्रिटिशर्स की फौज थी, मैं चाहता कि मैं उनको रोक देता, उनको जो है जर्मन से मिलने नहीं देता, ठीक है ना। I suppose, मुझे करना चाहिए था ऐसा, but the truth is that it never even occurred to me I should, ठीक है ना, लेकिन जो सच्चाई ये है कि इस चीज़ का मुझे उस वक्त ध्यान भी नहीं आया कि मुझे अपने सोल्जर्स को रोकना चाहिए, ठीक है।
All along their line and ours I could see men walking slowly towards one another, ठीक है ना। पूरा जो है उनकी लाइन से और हमारी तरफ से मुझे एक ही चीज़ दिख रही थी कि नो मैन जो लैंड है उस पे जो है इधर से भी आदमी चल रहे थे, उधर से भी आदमी चल रहे थे। Grey coats, khaki coats meeting in the middle, ठीक है ना। जो जर्मन्स थे उनके ग्रे कोट्स थे, हमारे के ब्रिटिशर्स के कौन से कोट थे, हाकी कोट्स थे। तो ये आपस में क्या कर रहे थे, अब मिल रहे थे। And I was one of them, और मैं भी उनमें से एक था जो मैं भी जो है जहाँ पे नो लैंड में, नो मैन लैंड में चला गया था अपनी पोजीशन को छोड़ के ट्रेंच से। I was part of this, मैं इस सब का हिस्सा था। In the middle of the war we were making peace, जो जंग चारों तरफ से जंग छिड़ी हुई थी उसके बीच जो है आज हमने जो है अमन कायम कर लिया था नो मैन लैंड पे। बिल्कुल जो है आज हमारी फायरिंग वगैरह नहीं हो रही थी, एक दूसरे को जो है हम दुश्मन को मार नहीं रहे थे। You can not imagine dearest Connie, ठीक है ना, तुम इमेजिन नहीं कर सकती, तुम ख्याल नहीं कर सकती। कॉनी अपनी बीवी को कहता है कि तुम्हारे ध्यान में भी नहीं आ सकता। My feelings as I looked into the eyes of the Fritz officer, ठीक है ना, मेरी कैसी फीलिंग्स थी, मेरी, मैं क्या महसूस कर रहा था जब मैंने फ्रिट्ज के ऑफिसर को देखा, जब जो जर्मन का ऑफिसर था, ठीक है ना, जहाँ से मैं ऑफिसर था वहाँ से जब मैंने जर्मन के ऑफिसर को देखा तो मैं मतलब मेरी क्या खुशी थी उस वक्त, मैं कैसा फील कर रहा था, तुम इमेजिन भी नहीं कर सकती। हु अप्रोच्ड मी, जो मेरी तरफ आया, कौन, जर्मन फ्रिट्ज का ऑफिसर जो था वो इसकी तरफ आया। हैंड आउटस्ट्रेच, अपने हाथ खुलाए उसने मुझसे मिलने के लिए। Hans Wolf he said gripping my hand warmly and holding it, उसका नाम था जो फ्रिट्ज का ऑफिसर था, जो जर्मन्स का ऑफिसर था, जिस जो अपनी जर्मन्स को कमांड कर रहा था, उसका नाम था हैंस वुल्फ। वो जो है हैंस वुल्फ अपना नाम बताता है और ये हमारा जो जिम है इसका हाथ को जो है पकड़ लेता है, ठीक है ना, और ये जो ब्रिटिश soldier है इसके हाथ को पकड़ लेता है, ठीक है ना, होल्ड करता है, मतलब जिस तरह किसी से अच्छे से मिलते हैं, ठीक है ना। I am from Dusseldorf, ठीक है ना, यहाँ पे जो जर्मन, जर्मन ऑफिसर था वो बताता है इसको कि मैं कहाँ से हूँ, मैं डुसेलडॉर्फ। डुसेलडॉर्फ भी जो है एक जगह का नाम है, ठीक है ना, जिस तरह ब्रिडपोर्ट जगह का नाम है, इस तरह डुसेलडॉर्फ भी जो है जर्मन के अंदर जगह का नाम है। ब्रिडपोर्ट कहाँ पे जगह का नाम है, ये ब्रिटिश के अंदर एक जगह है, इंग्लैंड के अंदर एक जगह है, ठीक है ना। एंड डुसेलडॉर्फ कहाँ पे जगह है, ये जर्मनी के अंदर एक जगह है, ठीक है। तो जो जर्मन soldier था ये कहाँ से था, डुसेलडॉर्फ से था। I play the cello in the orchestra happy Christmas, ठीक है ना, यहाँ पे ये जो हंस वुल्फ है, ठीक है ना, जो जर्मन ऑफिसर है वो बताता है ब्रिटिश ऑफिसर को, क्या बताता है कि मैं जो है सेलो बजाता हूँ, ठीक है ना, मैं मतलब जो वायलिन है, वायलिन की तरह एक जो है म्यूजिकल इंस्ट्रूमेंट होता है, ये वो बजाता है कहाँ पे, ऑर्केस्ट्रा में, ठीक है ना।
ऑर्केस्ट्रा होती है बेसिकली जो म्यूजिक का बैंड होता है उसके अंदर वो बजाया करता था। कौन? जर्मन ऑफिसर हैंस वुल्फ बजाता था, अपना बताता है किसको, ये ब्रिटिश ऑफिसर को, ठीक है ना, हैप्पी Christmas और कहता है किसको, इसको, ठीक है ना। अब ऑफिसर ऑफिसर आपस में मिलके बात कर रहे, सोल्जर्स तो उठ के मिल गए। उसके बाद यहाँ पे हमने आगे देखा कि जो जर्मन का ऑफिसर था वो आया, उसने अपना इसके हाथ से इससे हाथ मिलाया और इसको अपना बता रहा है। अब जो ब्रिटिश ऑफिसर है, ठीक है ना, जो लेटर लिख रहा है अपनी बीवी को, उसने क्या रिप्लाई किया वो आगे बता रहा है। Captain Jim McPherson I replied, मैंने जवाब दिया किसको, वो जो जर्मन का ऑफिसर था उसको मैंने रिप्लाई किया। क्या जवाब दिया? कैप्टन जिम मैकफिरसन, कि मेरा नाम क्या है, कैप्टन जिम मैकफिरसन है। तो यहां से हमें पता चलता है कि जिम मैकफिरसन ने लेटर जो है अपनी बीवी को लिखी है, यहां से पहले हमें पता नहीं चलता, ठीक है ना, यहां पे हमें पता चलता है, ठीक है। तो कॉनी जो है वो जिम मैकफरसन की बीवी है, ठीक है। Captain Jim McPherson I replied, मैंने बताया कि मेरा नाम है captain Jim McPherson, and a happy Christmas to you too, और तुम्हें भी जो है बहुत बहुत बधाई हो Christmas की। I am a school teacher from Dorset in the west of England, ठीक है ना। डॉर्सेट के अंदर मैं क्या हूँ, डॉर्सेट के अंदर मैं एक जो है स्कूल टीचर हूँ, ठीक है ना, इंग्लैंड के अंदर। मतलब इसका क्या हुआ, इसका मतलब हुआ कि जब ये जो जिम है, जिम जब जंग पे जाने, आज जंग पे है, लेकिन जंग से पहले ये क्या काम करता था, ये टीचर था, ठीक है ना। तो जो जर्मन का इस वक्त फाइट करने, लड़ाई करने जो है यहाँ पे आया हुआ है, ठीक है ना, जो कमांड कर रहा है अपनी आर्मी को, वो क्या है, वो एक वायलिन म्यूजिशियन है, म्यूजिक बजाता है, ठीक है। चलिए अब आके देखते हैं। आह डोरसेट ही स्माइल्ड, ठीक है ना, तब तक वो मुस्कुराता है कौन, हैंस वुल्फ, ठीक है ना, जर्मन soldier जो अफसर है वो मुस्कुराता है, क्या आता है कि Dorset, I knew this place, मैं इस जगह को जानता हूँ, I know it very well, मैं इसको अच्छी तरह से जानता हूँ। We shared my rum ration and his excellent sausage, ठीक है ना, मेरे पास <clears throat> जो हमारी ड्रिंक थी, जो हमारी वाइन थी, और उसके पास जो उसका सॉसेज था, ठीक है ना, जो उसके पास मिंसड मीट था, वो हमने मिल के शेयर किया, ठीक है ना। मेरी, मेरी जो मेरी वाइन थी और उसका जो मीट वगैरह था, हमने मिल के जो है वहाँ पे खाया, शेयर किया। एंड we talked, और हमने बातें भी की। कॉनी how we talked, हम कैसे बात की हमने, ठीक है ना। मतलब आप कॉनी को अपनी बीवी को बता रहा है कि क्या सोच सकती है कि एक दुश्मन आज दुश्मन से दोस्त बन के बातें कर रहा था वहां पे। He spoke almost perfect English, ठीक है ना। वो जो था, वो जो जर्मन, जो जर्मन्स होते हैं उनको इंग्लिश नहीं आती, ठीक है ना। जनरली आपको लगता होगा जर्मन जो हैं, जिस तरह ब्रिटिशर्स को इंग्लिश आती है, इस तरह यूरोप की सभी कंट्रीज़ में इंग्लिश आती है। बहुत सी कंट्रीज़ ऐसी हैं जिनको जो है अपनी लैंग्वेजेस आती हैं, इंग्लिश नहीं आती, ठीक है ना। इंडिया के अंदर तो मेजरली लोगों को इंग्लिश आती है, ठीक है ना। तो वहाँ पे जो जर्मन था, ये वाला जो जर्मन था, इसको इंग्लिश आती थी, ठीक है ना। ये जो जर्मन का ऑफिसर था, जिम बताता है अपनी बीवी को कि इसको इंग्लिश आती थी, वो ऑलमोस्ट परफेक्ट इंग्लिश जो है बोल पाता था। But it turned out that he had never set four set foot in Dorset, ठीक है ना। अब देखिए जंग का देखिए हकीकत जहां से हमें बयान होती है।
बट इट टर्न आउट, लेकिन ये हकीकत पता चली finally that he had never set foot in Dorset, कि वो कभी डॉर्सेट में आया ही नहीं था। देखिए जब जिम ने, जिम ने किसको, अ, जर्मनी वाले सोल-, अ, सप-, अ, अफसर को बताया कि मैं डॉर्सेट से हूँ, तो जर्मनी वाले ऑफिसर ने मुस्कुराकर कहा हाँ मुझे उसके बारे में सब कुछ पता है। लेकिन बाद में पता चला जिम को कि कभी जो जर्मन ऑफिसर था वो तो आया ही नहीं था डॉर्सेट में, ठीक है ना। लेकिन फिर उसको पता कैसे चला, तो चलिए आप देखिए, never even been to England, वो तो कभी इंग्लैंड आया भी नहीं था। कौन नहीं आया था? जो जर्मन का ऑफिसर था, ठीक है। He had learned all he knew of England from school, उसने ये सब कुछ जो पता थी उसको चीज़ें डॉर्सेट के बारे में, इंग्लैंड के बारे में, वो सब उसने स्कूल के अंदर पढ़ा हुआ था। देखिए जिस तरह इंग्लैंड है, हम कभी गए, आप भी नहीं गए, मैं भी नहीं गया हूँ, <laughs> ठीक है, बट हमें बहुत सी जगह इंग्लैंड के बारे में पता है, जिस तरह से लंदन कहाँ पे है, ठीक है ना, डोवर बीच कहाँ पे है, अ, ठीक है, अ, या वहाँ पे, अ, जो, अ, अ, मतलब जो है आयरलैंड, अ, इसका आयरलैंड और ब्रिटिशर्स के क्या रिलेशंस हैं, अ, ठीक है ना। मतलब हमें जो है, अ, बहुत सी जो चीज़ें हैं इंग्लैंड के बारे में पता है, हम तो कभी गए नहीं। इस तरह से यूएसए के बारे में हमें बहुत सी चीज़ें पता है, लास वेगस है, न्यूयॉर्क है, वाइट हाउस है, अ, फिर ठीक है एलॉन मस्क वहाँ से काम कर रहा है, अ, मार्क जकरबर्ग, हार्वर्ड, अ, ठीक है, ऐसी ऐसी चीज़ें हमें पता है यूएसए के बारे में, लेकिन हम कभी गए ही नहीं यूएसए। हमें कहाँ से पता चली? हमें पता चली स्कूल में हम पढ़ते हैं, हम इंटरनेट पे देखते हैं चीज़ें, तो हमें दूसरी कंट्रीज़ के बारे में पता चलती हैं। बट सोल्जर्स जो होते हैं इनको पर्टिकुलरली दूसरी कंट्रीज़ के बारे में बताया भी जाता है, वहाँ पे क्या सिस्टम है क्या नहीं है। बट इसने जो जर्मन ऑफिसर था इसने कहाँ पे पढ़ी थी? इसने बेसिकली स्कूल में पढ़ी हुई थी, ठीक है। And from reading books in English, जो इंग्लिश की बुक्स जो है उस जर्मन ऑफिसर ने पढ़ी थी, उसकी वजह से उसको पता था इंग्लैंड के अंदर क्या क्या है, डोरसेट कहाँ पे है, उसमें क्या है, तो ये चीज़ें पता थी। His favourite writer was Thomas Hardy, ठीक है ना, उसका जो सबसे पसंदीदा राइटर था वो थॉमस हार्डी था। थॉमस हार्डी बेसिकली एक ब्रिटिश राइटर है, ठीक है ना। तो ये जर्मन जो ऑफिसर था उसका, अ, उसका क्या था, फेवरेट राइटर था। His favourite book far from the madding crowd, ठीक है ना, उसकी जो सबसे जो, अ, पसंदीदा किताब थी कौन सी थी, मैडिंग क्राउड, ठीक है ना, far from the madding crowd उसकी जर्मन जो फ्रिट्स था, हंस, हंस था, उसकी जो है फेवरेट किताब थी। So out there in no man's land we talked, so इस तरह से ये जो नो मैन लैंड थी, किसी भी आदमी की ज़मीन नहीं थी, we talked of Bathsheba and Gabriel Oak and Sergeant Troy, ठीक है ना। तो उस नो मैन लैंड पे हमने जो है काफ़ी लंबी डिस्कशन की, जिसमें हमने बातशेबा, जब्रियल, जैब्रियल, गैब्रियल ओर्क, ओक और सर्जन ट्रॉय के बारे में जो है हमने बातें की, ठीक है। एंड डॉर्सेट, और डॉर्सेट जो जगह थी उसके बारे में बात की, ठीक है।
He had a wife and one one son. जो कौन था, जो जर्मन का ऑफिसर था, जर्मन वाला ऑफिसर था, उसकी क्या थी, एक बीवी थी और उसका एक ही बेटा था, ठीक है। Born just six months ago, उसके बेटे ने कब जन्म लिया था, छः महीने पहले ही। आप सोचो वहाँ से वो इस वक्त जंग पे आ गया है लड़ाई करने, और उसके घर में जो था बच्चा था छः महीने का। अब आप इमेजिन कर सकते हैं, बेसिकली राइटर इस चीज़ को हाईलाइट कर रहा है कि जंग अपने आप में कितनी खतरनाक चीज़ होती है, जिसमें कैसे मासूम लोगों की जानें चली जाती है, ठीक है ना, सिर्फ पॉलिटिकल पावर्स के लिए। तो ये चीज़ जो है हमें राइटर इस चीज़ पे स्ट्रेस दे रहा है। वहाँ पे अभी तभी हमें उसके घर की कंडीशन बता रहे हैं कि अभी छः महीने का उसका बच्चा था, वो खुद जो है इस वक्त जो है दुश्मन के सामने जो है इस वक्त लड़ाई करने जो है, लड़ने जो है आया हुआ है। As I looked about me there were huddles of khaki and grey everywhere, ठीक है ना। जैसे कि मैं अपने बारे में देखता हूँ, ठीक है ना, जहाँ पे जो है आ, मतलब कि आ, इसको जो है इसको खाकी और ग्रे जो है जहाँ पे जो है पूरी तरफ जो है दिखते हैं, मतलब आपस में जो लोग हैं, ठीक है ना, जहाँ पे जो ब्रिटिशर्स के सोल्जर्स फौजी हैं या जर्मन्स के फौजी हैं, इस वक्त सब इकट्ठे हुए हैं, जो कल तक जो है आपस में खून के प्यासे जो है लड़ाई कर रहे थे, एक दूसरे का बंदा जो है इस साइड उस साइड में मार रहे थे, अब वो जो है इस वक्त नो मैन लैंड के अंदर सब जो है खुशी खाली से जो है दोनों किस्म के लोग इस वक्त बैठ के एंजॉय कर रहे हैं। All over no man's land, पूरी नो मैन लैंड जो थी उसमें फैले हुए थे। क्या कर रहे थे वहाँ पे? स्मोकिंग, सिगरेटें पी रहे थे जर्मन फौजी और ब्रिटिश फौजी मिलके, लाफिंग, दोनों मिलके हंस रहे थे, ठीक है ना, टॉकिंग, बातें किए जा रहे थे, ड्रिंकिंग और पिए जा रहे थे, वाइन्स वगैरह जो भी थी इनके पास, ईटिंग और खाए जा रहे थे, ठीक है ना, मिल बांट के। Hans Wolf and I shared what was left of your wonderful Christmas cake. See here, Hans Wolf जो ब्रिटिश, जो जर्मन का ऑफिसर था, एंड I और जो ब्रिटिशर का ऑफिसर था, मतलब और मेन जो था, मैं और जो जर्मन का ऑफिसर था, हमने जो है तुम्हारा वो केक जो तूने Christmas पे मुझे भेजा हुआ था, उसमें से जो बचा हुआ था वो भी हमने शेयर किया, मैंने उसको खिलाया, हमने मिलके खाया। He thought the marzipan was the best, ठीक है ना, उसको लगा, उसको लगा कि उसने कहा कि जो मर्जीपेन है, मर्जीपेन बेसिकली क्या होता है, जब आप केक बनाते हो, केक के ऊपर एक छोटी सी लेयर लगाते हैं ना जो ऊपर से होती है, ठीक है ना, क्रीमी जैसी लेयर, तो वो जो मर्जीपेन था वो उसको बहुत ज़बरदस्त लगा, जो जर्मन ऑफिसर था उसको बहुत ज़बरदस्त लगा तुम्हारे हाथ का बना हुआ। Was the best he had ever tasted, इतना ज़बरदस्त उसको लगा कि उसने इससे पहले जो है वैसा कभी जो है टेस्ट नहीं किया था। I agreed, यहाँ पे ये अपनी बीवी को बताता है कि मैं भी इस चीज़ को मानता हूँ, क्योंकि जो तेरा मर्जीपेन है वो बहुत ही ज़बरदस्त किस्म का उस दिन बना हुआ था, वैसा जो केक है मतलब कि उसके ऊपर जो लेयर थी उसका टेस्ट बिल्कुल अलग था, ठीक है।
We agreed about everything, हम दोनों जो है हर चीज़ पे एग्री कर रहे थे। वो भी एग्री कर रहा था, मैं भी क्या एग्री कर रहा था, जो भी डिस्कशन कर रहे थे ये दोनों पे एग्री कर रहे थे। And he was my enemy, और वो मेरा दुश्मन था, लेकिन तब भी जब हम बातें कर रहे थे, डिस्कशन कर रहे थे, हर बात पे हम दोनों जो है एग्री हो रहे थे। There were there never was a Christmas party like it Connie, ठीक है ना, जहाँ पे कभी भी इस तरह की Christmas पार्टी पहले कभी भी नहीं हुई थी, ठीक है। Then someone I don't know who, तब जो है कोई मैं नहीं जानता कि कौन, ब्रॉट आउट ए फुटबॉल, तब कोई मैं नहीं जानता कौन, ब्रॉट आउट ले आया, ए फुटबॉल, ए फुटबॉल, एक फुटबॉल ले आया, ठीक है। Great coats were dumped in piles to make goal post, जो ग्रेट कोट्स थे मतलब कि जो जर्मन्स थे, ठीक है ना, बड़े बड़े कोट्स उन्होंने पेटे पहने हुए थे, वो मतलब ढेरी हो रहे थे गोल करने के लिए। अब मतलब जो फुटबॉल का गेम है, अब फुटबॉल ले आए तो अब ब्रिटिशर्स और जर्मन के बीच जो है फुटबॉल का गेम हो रहा था। And the next thing we knew it was Tommy against Fritz out in the middle of no man's land. और दूसरी चीज़ जो हमने देखी, हमने मैंने पाया कि क्या देखा मैंने, हमने देखा कि जो हमारे ब्रिटिशर सोल्जर्स थे, टॉमी रेफर करता है जो ब्रिटिश के सोल्जर हैं, ठीक है ना, ठीक है ना, एंड अगेंस्ट फ्रिट्स जो मतलब कि जर्मन का सोल्जर थे, जो जर्मन का फौजी और ब्रिटिश का फौजी अब नो मैन लैंड्स पे क्या कर रहे थे, फुटबॉल खेले जा रहे थे। Hans Wolf and I looked on and cheered, जो ब्रिटिश का ऑफिसर था हांस वुल्फ था और जो मैं था, जो जिम था, ये दोनों जो है इस मैच को देखे जा रहे थे और खुश हो रहे थे। Clapping our hands and stamping our feet, हम जो है तालियां बजाए, क्लैपिंग का मतलब है तालियां बजा रहे थे और अपने पैर <coughs> ज़मीन पे जो है स्टैम्प कर रहे थे, मार रहे थे खुशी में। To keep out the cold as much as anything, ठीक है ना, ताकि जितना जो है एंजॉय हो सके करो। There was a moment when I noticed our breaths mingling in the air between us, ठीक है ना। तो अब यहाँ पे हमें जो है जिम बताता है, ठीक है ना, अपनी बीवी को बताता है कि तब ऐसा मोमेंट भी आया कि जब हमारी जो सांसें थी, जो हमारी ब्रेथ होती है, देखो विंटर टाइम पे क्या होता है, जब आप सांस छोड़ते हो ना तो आपको वहाँ पे आपकी सांस बाहर निकलते ही वो कंडेंस होती है, ठीक है ना, आपके मुंह से जो है गर्म पहले एयर आती है, बाहर आती है वो कंडेंस होती है, जब होती है तो हमें एक धुआं सा दिखता है ना, ठीक है ना। चूंकि विंटर का टाइम था तो उस वक्त जो है वहाँ वैसे जो है जिम के मुंह से भी वो निकल रहे था बाप, और किसके मुंह से निकल रहा था, जो जर्मन का ऑफिसर था। अब ये जो भापें थी, ये जो सांसें थी आपस में मिंगल कर रही थी, ठीक है ना, ये क्या कर रही थी, मिंगल, मिंगल का मतलब है मिल रही थी एक दूसरे के साथ, in the air between us, हमारे साथ मिल रही थी।
We saw it too and smiled, हमने इसको देखा और हम दोनों मुस्कुराए। जिम मैकफिरसन, कौन बताता है? जर्मन ऑफिसर बताता है कि Jim McPherson, he said after a while, कुछ टाइम के बाद उसने कहा, जिम को कहा कि Jim, I think this is how we should resolve this war. मैं चाहता हूँ, मैं सोचता हूँ कि इस तरह से हमें जो अपना जो जंग है इसको हल करना चाहिए। मतलब जिस तरह से हमारी जो साँसें हैं एक दूसरे के साथ मिल गई, ठीक है ना, इसने अपने मुँह से हवा छोड़ी, उसने भी छोड़ी, तो ये आपस में क्या होगी, एक्सहेल हुई जो ब्रेथ ये आपस में मिल गई, तो वैसे ही हमें भी जो है अपने मैटर को सॉल्व कर देना चाहिए, इस जंग ऐसे नहीं लड़ना चाहिए। ए फुट बैच, एक जो फुटबॉल मैच है इसके ज़रिए, मतलब कि मिलजुल के हमें रहना चाहिए। No one dies in a football match, हमें एक फुटबॉल जो है मैच करके जो है जंग का फैसला करना चाहिए। हमें जो है इसमें जो है, क्योंकि फुटबॉल मैच के अंदर कोई मरता नहीं, जो हम जंगें कर रहे हैं उसके अंदर लोग मरते हैं। नो चिल्ड्रन आर ऑर्फेंड, कोई बच्चा जो है यतीम नहीं होता। नो वाइफ्स बिकम विडोज, ठीक है ना, कोई बीवी जो है वो जो है विडो, बेवा नहीं होती, ठीक है ना। जब हम जो है अगर जंग हम छोड़ेंगे तो बच्चे यतीम नहीं होंगे, ठीक है ना, औरतें बेवा नहीं होंगी, लोगों की डेथें नहीं होंगी। I would prefer cricket, I told him, मैंने उसको बताया कि मैं क्रिकेट क्रिकेट को प्रेफर करूँगा, ठीक है ना। हंस ने क्या बताया कि फुटबॉल मैच से हम अपने मैटर को रिजॉल्व कर सकते हैं, लेकिन जो ये था हमारा जिम था, ये बताता है कि मैंने बताया कि मैं क्रिकेट को प्रेफर करता हूँ। Then we Tommies could be sure of winning probably, तब जो हम जो हैं, हम जो ब्रिटिशर्स हैं, हम जो है क्रिकेट के मैच में जनरली जो है जीत जाते हैं, तो हम जीत जाएँगे। We laughed at that, हम दोनों जो है इस बात पे हंसे। And together we watch the game, और हमने मिल के जो है इस मैच को देखा। सैड टू से, दुख की बात कहनी पड़ रही है। Connie Fritz won two goals to one, जो फ्रिट्ज थे वो जीत के दो गोल से, ठीक है ना, दो गोल से जो जो फ्रिट्ज जो, जो थे, जो जर्मन्स थे वो जीत गए। But as Hans Wolf generously said, ठीक है ना, लेकिन जैसा कि हंस वुल्फ ने जो है दिल से जो बात कही थी, our goal was wider than theirs, हमारा जो गोल था वो वाइडर था उनके गोल से, so it wasn't quite fair, ठीक है ना, तो इसलिए ये जो था ये काफ़ी फेयर मैच जो है नहीं हुआ था, ये उसने भी रिकॉग्नाइज किया। The time came and all too soon, ठीक है ना, वक्त आ गया लेकिन बहुत जल्द करीब आ गया। When the game was finished, जब गेम जो थी ख़त्म होगी, the schnapps and the rum and the sausage had long since run out and we knew it was all over, ठीक है ना, जो शनैप्स थी, जो ड्रिंक्स थी, जो रम थी, जो सोसेज थी, ठीक है ना, आ, वो सब ख़त्म हो चुका था एंड हम जानते थे कि अब ये सब चीज़ों का खात्मा हो गया। I wished Hans well and told him I hoped he would see his family again soon. मैंने जो है हंस को, जर्मन ऑफिसर को जो है विश की कि शायद वो जो है अपनी फैमिली से फिर से जो है मिल पाए, क्योंकि उसकी जो है मैंने उसको विश की कि उसकी बहुत जहाँ पे ना हो अपनी फैमिली से जाकर घर पे मिले। That the fighting would end and we could all go home, ठीक है ना, कि ये जो जंग है, ये जो जंग चल रही है ये ख़त्म हो और हम सब जो है अपने अपने घर जाएं। I think that I think that is what every soldier wants, ठीक है ना। मैं on both sides Hans Wolf said. इसके जवाब में जो हंस था, जब जिम ने विश किया किसको, हंस को विश किया कि शायद जो है ये जंग ख़त्म हो और तू अपने घर ज़िंदा लौटे, तो हंस ने क्या कहा, जर्मन ऑफिसर ने, उसने कहा कि शायद यही वो चीज़ था जो दोनों तरफ के जो सिपाही है वो चाहते हैं, मतलब क्या चाहते हैं कि जंग ना हो, ठीक है ना, क्योंकि इसके अंदर जो है सिपाहियों की जानें जाती हैं। Take care Jim McPherson, I shall never forget this moment nor you, ठीक है ना। यहाँ पे जो जर्मन ऑफिसर था वो जिम को कह के जाता है कि अपना ध्यान रख, मैं जो है तुम्हें कभी इस मोमेंट को जो है कभी नहीं भूल पाऊंगा, ना ही तुम्हें भूलूंगा। He saluted and walked away from me slowly unwillingly, ठीक है ना, उसने सल्यूट किया और चला मुझसे दूर धीरे धीरे, अनविलिंगली ना चाहते हुए, वो नहीं जाना चाहता था। I felt, मुझे ऐसा महसूस हुआ कि वो नहीं जाना चाहता था, फिर भी आकर जाना तो था उसको अपनी पोजीशन पे, वो चला गया। He turned to wave just once and then became one of the hundreds of grey-coated men drifting back towards their trenches. He turned to wave just once, ठीक है ना, वो पीछे मुड़ा और एक बार एक बार पीछे मुड़ के उसने अपना हाथ लाया, and then became one, then जो है उन दूसरों की तरह हंड्रेड्स जो दूसरे जो जर्मन्स के फौजी थे, ठीक है ना, ग्रे कोट में जो फौजी थे उसकी तरह जो है ड्रिफ्ट करने लगा, वो भी वापस जो है अपने ट्रेंचेस के अंदर जाने लगा, ठीक है। That night back in our dugouts, ठीक है ना, उस रात हमारे जो डग आउट्स थे, हमारे जो ट्रेंचेस थे, ठीक है ना, जो खोदे हुए नीचे ज़मीन के अंदर ट्रेंचेस थे, उसके अंदर क्या होता है, we heard them singing carol, हमने उसको उनको जो है कैरोल गाते हुए सुना, and singing it quite beautifully, और वो बहुत अच्छे से जो है गा रहे थे, बहुत प्रोफेशनल तरीके से गा रहे थे। It was still not silent night, मतलब कि ये जो रात थी पूरी तरह से क्या थी, मतलब खामोश रात थी और वो गा रहे थे क्योंकि आज कोई फायरिंग नहीं हो रहा था, कोई मर नहीं रहा था। Our boys gave them a rousing chorus of while shepherds watched, ठीक है ना, कि हमारे जो इस तरफ से सोल्जर्स थे वो उनको अप्रिशिएट कर रहे थे, वो जो सिंगिंग कर रहे थे, वो जर्मन्स जो सिंगिंग कर रहे थे कैरोल की, ठीक है ना, वो जो गा रहे थे, हमारे सोल्जर्स उनको अप्रिशिएट कर रहे थे। We exchanged carols for a while and then we all fell silent, ठीक है ना, हमने जो है कुछ टाइम के लिए जो है एक दूसरे को जो है गाया, गाने वाने गाए एंड उसके बाद जो है हम सब खामोश हो गए।
We had had our time of peace and goodwill, हमारा जो वक्त जो है, हमारी जो ज़िंदगी का सबसे अमन वाला जो टाइम था वो हमने आज देखा, ठीक है ना। A time I will treasure as long as I live, एक ऐसा वक्त जो है मेरे लिए एक ख़जाने की तरह काम करेगा और मैं इसको हमेशा याद रखूँगा, ठीक है ना, क्योंकि ये वाला जो वक्त है मेरी ज़िंदगी में पहली बार आया। Dearest Connie, by Christmas next year, अपनी बीवी को रेफ़र करता है और उसको बताता है कि जो अगले साल का Christmas आएगा, this war will be nothing but a distant and terrible memory. जब अगला जो वार आएगा, अगला साल जब आएगा, ये जो जंग है, ये जंग जो है ख़त्म हो जाएगा और यहाँ पे इसकी जो टेरिबल मेमोरी होगी, ख़तरनाक किस्म की मेमोरी, जो मौतें होंगी सिर्फ वही याद होंगी, ठीक है ना। I know from all that happen today, मैं जानता हूँ वो सब जो आज हुआ, how much both armies long for peace, दोनों आर्मी को कितना चाहती हैं, लॉन्ग का मतलब कितना चाहती हैं अमन, ठीक है ना। जंग दोनों आर्मीज, दोनों फौजें नहीं करना चाहती। We shall be together again soon, हम जो है फिर से एक बार इकट्ठे होंगे। I am sure of it, मुझे यकीन है कि हम एक बार फिर से इकट्ठे होंगे। जहाँ पे यूर्स लविंग जिम, जिम लिख रहा है कोनी को एंड जिम बता रहा है कि मुझे उम्मीद है कि ये जो जंग है ख़त्म हो जाएगी और फिर जैसा जैसा आज एक दिन गुजरा, ठीक है ना, जिस तरह लास्ट डे अमन में गुजरा और हम मिल के रखे जहाँ बॉर्डर पे किसी की मौत नहीं हुई, वैसा शायद फिर से होगा, ठीक है। तो इसके साथ ही ये वाली लेटर हमारी कंप्लीट होती है। इसके बाद अब राइटर अपना व्यू पॉइंट क्या देता है इस लेटर को पढ़ने के बाद, अब राइटर हमारा क्या करेगा वो चीज़ हम थर्ड पार्ट के अंदर देखेंगे, ठीक है ना। ये लेटर कौन पढ़ रहा था, हमारा राइटर पढ़ रहा था। चलिए अब हम थर्ड पार्ट में मिलते हैं, बट टिल then make sure कि आप चैनल को सब्सक्राइब करें, दोस्तों के साथ शेयर करें।